कि चलते थोड़ा सा लाइफ कर दिया था और एक बार फिर से चुड़े हैं आपको हालाद दिखाने के लिए शहर के देख सकते हैं आप यहां पर क्या हालाद है शहर में गाड़ी की नहीं नाव की चुरूत है अगर आप देखिए पानी पानी है चारो तरफ पानी पानी है और पानी में से निकलने को मड़बूर है फरीदवाद में वासी शायद ही फरीदवाद में कोई जगह ऐसी हो एनाइटी से लेके सेक्टर 14,ion ,16 सेक्टर 14 सेक्टर 15 जहां पानी ना हूँ वाना कि साइवाद मंदी से काने का रास्ता थोड़ा साफ है और सी फोड़ी रहत है यहाँ पानी महींOYधना लेकर चलेगे आपको मत्रहा रोड मत्रहा रोड गार LtdH कि अब भी कहा था कि मत्रो रोड के हालाद भी डिखाई या ऑगे आगे जाकर हो सकता है बट videos के जा रहेंगे ओल चोप की तरफ लो बारिश रेक ज noiister यह लहें यह सकते हैं यहां पानी हो गया है साइड में ने प्रश चुका है लेकिन फिलाल अभी थोड़ी सी सड़क खाली है आने जाने के लिए थोड़ा सा रास्ता है अभी कि यहां पड़ साफ सड़ कि ऐगर पता हैं यहां कि दर्शक नहें है कि पटीड लगा हुआ है ज्येंकर आप में ज्यूंटक प्टीड में गपंचों के पाल से इस्ता अच दर्शक दीज़ा हुआ हुआ यहां पड़ तो फिर भी राहत नजर आ रही है Ihrer जलअरापकी हिस्तिती गम है हाइवे की तरह हम लोग जा ़ूस्ट के पर दिखाएंगे आपको कहा हालात कि हुए है बारिश के बाद सुवा से जो बारिश हो रही है कभी दीम होती यहां से अगर हम देखें तो सामने हम आपको दिखाएंगे अंडर पास के हालात इस समय अंडर पास के क्या हालात है क्योंकि बारिश होने के बाद जो सबसे खराब इस्तिति होती है वह फरीदवार में अंडर पास की होती है फिलाल गाड़ियां जाती है नजर आ रही है पतानी अंदर क्या हालात है क्या नहीं है लेकिन फिलाल गाड़ियां नीचे की तरफ जाती ही दिखाई दे रही है नहीं यहाँ पर आपको दिखा दें यहाँ पर ओल्ड का अंडर पास है इस वक्त और पुलिस ने बेरिकेडिंग लगा दी है क्योंकि पहले भी कई बार ऐसा हो चुका है कि गाड़ियां गई और चालक को अंदाजा नहीं था गाड़ी फस गई थी इसलिए शायद इस बार ए कली बार हाथ से हो चुके हैं और आपको दिखा रहे हैं कि देख सकते हैं आपको यदि वेरिकेडिंग लगा दी गई है पुलिस की तरफ से बैरिकेडिंग लगा दी गई है ताकि कोई भी अंडर पस की तरफ न जाए और सारी गाडियां यहीं से बैक हो रही है आगे भी देखेंगे फारीदाबाद के अंडर पस के क्या हालात है नहक्रीज़ पसद पसद जाँर को है आपको दिखाएंगे लगातार हमारे साथ बनी रही है हलका फुलका जाम भी कई जगे से आ रहा है मैसेज हलका फुलका पारिस के बाद इस्तिती तो फरीदाबाद की खराब हो ही जाती है किलाल हम फिर से एक बार अंडर पास से ओकर अंडर पास की आपको हालात दिखा कर फिर से एक बार मत्रा रोट की तरफ जा रहे हैं और देखेंगे क्या एनच पीसी वाले अंडर पास पर भी पुलिस ने यहीं इंतर्याम किये हैं समय से पहले और फिर से हम लोग पहुँच चुके हैं और यहां से हम जाएंगे मत्रा रोट पर बदरपूर की तरह नेख सकते हैं आप थोड़ा थोड़ा पानी है साइड में थोड़ा थोड़ा पानी है ओल्ड के अंडर पास में हर बारिश में लगबग हर बारिश में कोई ना कोई गाड़ी फस्ती थी और इस बार पुलिस ने पहले से इंतर्याम कर दी बारिश शुरू होती बैरिकेडिंग लगा दी गई है तक फिर से कोई भी अंजां चालक जो लोग यहांके हैं जो लोग यहांके रहने वाले हैं परीद cœur लोग उड़ा थे ना अईपास में पानी बहुत जादा भड़ जाता है बोलो गुदह नहीं जाते हैं लेकिन कोई नया वेक्षी जो फरीदाबाद में आता है वो जानकारी के अभाब में अंडर पास की तरफ चला जाता है और फिर गाड़ी फश जाती है इससे काफी नुकसान होता है गाड़ी का भी नुकसान होता है और इसलिए इस बार समय से प बॉडर की तरफ और आप देख सकते हैं यहां पर सड़क खाली है कोई जाम भी नहीं है यहां परкивूट dobrze है पानी भी बारा है हंपर। वाड़ की तरफ जाते परे और से ईब्द की तरफ जाते पर कोई भी नहीं बारा हुआ है आगको प्याना शहर के आप देख सकते हैं, आप लगातार हमारे साथ बने रिए, तुरे शायर के हालात आपको दिखाएंगे, और हम इस वक्त बढखल की तरफ है, बढखल प्लायओर के पास पहुच चुके हैं, और यहां पर भी पानी नहीं है, सड़क पे, हाईवे पे पानी नहीं है, अतरा रोड पे सेक्टर में, जी, नितिन गोस्वामी जी, राम राम जी, कैसे हैं, हम आज फरीदाबाद को दिखा रहे हैं, सड़कों का हाल दिखा रहे हैं, क्या हाल है, बारिश के बाद, कहा पानी है, कहा जाम है, दिखाने के लिए निकले हुए हैं, और आप देख सकते हैं, यहां पर कि लाल ना पानी बरा है और ना ही जाम है अभी स्मूर्ड ट्रैफिक चल रहा है और यह हम पहुंच गए हैं बढखल पर इसकत बढखल प्लाई ओवगर पर हल्की सी रेड लाइट है जांकी स्थिति नहीं है रेड पानी भी नहीं है यहाँ पर अना कि मत्रो रोड पर भी जब बारिश होती है तो पानी काफी बर जाता है पर इस एरिया में अभी चल बरा नहीं हुआ है सडके साफ है इसलिए आना जाना हो रहा है गाड़ियों से आप इसलिए देख सकते हैं पुरा साफ है बिल्कल भी पानी आज पता चलेगा मंत्री जी ने कितना विकास कराया है सौरब जी विकास तो दिख रहा है सडकों पर दिख रहा है विकास बाकी लगातार हम आपको दिखानी की कोशिश कर रहे हैं क्या है हालात शहर के अभी मत्रा रोड का किसी ने बोला था मत्रा रोड का दिखा रहे हैं अभी मत्रा रोड से जब अंदर जाएंगे तब आपको असली हालातों का पता चलेगा कि असली हालात क्या है और फिलहाल अभी हमने अंडर पास पे जैसे जो लोग जेर से जुड़ा है उनके लिए बता दें ओल्ड के अंडर पास पे फरीदाबाद पुलिस ने बैरिकेडिंग लगा दी है जिससे गाड़िया अंदर की तरफ ना जाएं हर बार ऐसा होता था कोई न कोड़ी गाड़ी फर्च जाती थी और दिक्कत होती थी लोगों को पुराने लोग नए लोग फरीदाबाद में आते हैं उनने नहीं पता कि फरीदाबाद में बारिश के बार अंडर पास की क्या हालात हो जाती है इसलिए कई बार काफी गाड़ियां फर्श चुकी हैं और इस बार बारिश से पहले ही जलवराव होने से पहले ही पुलिस ने बेरिकेडिंग लगा कर उन घटनाओं को रोग दिया है तुटा साथ नेट वरक इशू है बारिश के मौसम नेट वरक इशू हो जाता है तो अधर जोड़ रहे हैं आपको पुरीदाबाद की सड़कों से अभी तेलाल हम हाइवे पर हैं और अंडर पास देख रह रहे हैं कि हरण अंडर पास में बेरिकेडिंग लगाया जा चुका ह जैसा की ओल में हमने दिखाया वो भी पता करते हूं उसके बाद फिर से वापस काफी नेटवर्क इशू आ रहा है हना कि बारिश के मौसं में नेटवर्क इशू रहता ही है लेकिन बार बार नेटवर्क का इशू आ रहा है इसलिए थोड़ा सा आप लोगों को असी विदा हो गया है मतरा रोड़ पर फी थोड़ा थोड़ा पानी बना शुरू हो गया है और अभी हम हम अंगे अंडर पास की द्रफ जा रहे हैं वह के भी हाला देखते हैं क्या है हना कि के लाल हम बढ़कर प्लाय योगर को तॉस करके आगे जा मेवला महराजपुर की ओर, लिखार रहे हैं आपको बारिश के बाद के हाला, अभी भी आना की बारिश के बाद नहीं कहा जाएगा जोटान हूँए, अलका डिल के बाड़िस चल रही है, पारिश के बाद फरीदाबाद में सबसे बड़ी परिशानी होती है वो फनते हुए सीविच और उसके बाद फैलती गंदगी आई फ्लू भी इसी का कारण है जो गंदगी फैल रही है और अब तो क्लियर हो रहा है राच जी क्लियर है यहां पर मतरा रोड पर क्लियर है आप मेवला महाराजपूर करना harm сейчас और क्या यहां पर भी फिलिस ने बेरी हीडिंग लगा रखी है जिससे कि कोई गाड़ी अंदर की तरफ ना जाए, अंडर पास में जाकर ना फसे, कापी दिक्कत का सामना करना पड़ता है अगर अंडर पास में गाड़ी फस जाती है जाकर, दिखा रहे हैं आपको लगातार क्लियर है कोई पानी नहीं है, कोई जाम नहीं है, ठैंक्स राज भाटिया जी, बहुत बहुत धन्यवाद, बस यही हम दिखाना चाहरे है कि इस टाइम पर कहा जाम है, जैसा कि हमने बताए, जैसे भी की तरफ अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर काफी जाम है, लेकिन यह जाम पर बिल्कुल अभी कोई जाम नहीं है, आप देख सकते हूं, रेड लाइट पर थोड़ी सी गाडिया खड़ी हुए, बढ़ जाम के इस्तिती नहीं है, अला कि बारिश के बार शेहर में जाम के इस्तिती बन जाती है, पर फिलाल कंट्रॉल में है, और मेवला महाराज पर के अंडर पास पर हम लोग बहुत चुके हैं, और यहां पर भी देखेंगे हम, पिलाल क्या कंट्रॉल है, वो भी आपको दिखाएंगे, थोड़ा थोड़ा सा रॉंग साइट से भी लोग आ रहे हैं, ये थोड़ा सा गलत रहता है, जब रॉंग साइट से लोग आते है तो थोड़ी दिक्कत होती है, क्योंकि एक स्मूध उसमें आप जा रहे हैं, और उसके बाद अगर रॉंग साइट से कोई आता है, तो एक्सिडेंट के चांसे बढ़ जाते हैं, इसलिए जो भी हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं, वो प्लीज रॉंग साइट पर पास की तरफ हम लोग जा रहे हैं, और देखें यहां पर क्या है हालात, और क्या यहां पर भी पुलिस ने इंतर्याम करे हुए, यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर एकदम क्लियर है, और कोई पानी नहीं है, फिलाल गाड़ियां आ रहे हैं, जा रहे हैं, और एकदम क पानी हरा हुआ है लेकिन वह इतना नहीं है कि उसकी वज़े से ट्रैफिक को रोका जाए और आने जाने में आसे विदा हो आप देख सकते हैं बिल्कुल क्लियरली गाड़ियां आ रही है जा रही है पुल्दीप गर्ग जी वेरी गुड मॉर्निंग कैसे आप मैंने आपको दिखाया ओल्ड का अंडर पास दिखाया जहां पर फुलिस ने पहले से भी वेरिकेडिंग लगा दिया और इस टाइंग मैं हूं मेवला महराज़पूर के अंडर पास पर और आप देख सकते हैं यहां पर गाड़ियां स्मूदली आ रही हैं जा रही हैं कोई ट किसी अंडर पास की ओर महां से हम आपको दिखाएंगे क्या है हालात फिलाल हैं से हम टर्न लेंगे और वापस मत्रा रोट की तरफ चलेंगे क्योंकि फिलाल हम अंडर पास के हालात ही देखने जा रहे हैं आप देख सकते हैं कोई ट्रैफिक नहीं है कोई वाटर लॉगिंग नहीं है यहां पर एक अकेला अंडर पास होगा यह इंसी आर का जो बारिश में बरा नहीं है देखेंगे अभी हालात और भी आगे देखेंगे नहीं की सी वाले अंडर पास के हालात देखेंगे परेदावात के हालात के वांटर लॉग बोड चुकी है और कोलिस ने इस बार पहले से ही सटर क्ता बहुत के हुए dust बेरिकेडिंग लगा दिया है जिससे किसी भी गाड़ी का नुकसान ना हो कोई वहां जाकर पसे ना और आगे हम continuous दिखा रहे हैं आपको शहर के मत्रा रोड के हाला थे लाल से पहले हमने सेक्टर सोला के हाला दिखाये थी आपको बताया था अगर आपको सोला सेक्टर में आन पानी है और वही हम आपको दिखा रहे हैं अगर आपको में रोड पर आना है तो आप यह मेवला महराजपुर वाला अंडर पास यूज कर सकते हैं यहां पर कोई पानी नहीं है और ट्रैफिक भी इतना ज्यादा नहीं है यह तो रेड लाइट की वज़े से कुछ गाड़ि हमें फृम है और बास यह रेड लाइट है थोड़ा सा उसकी वज़ए से थोड़ा सा रुपना पढ़ रहा है हमें उसका बाद हम सीधे नहीं यह से अंडर फास की तरफ जाएँगे उसके बात सेक्टर्स के हाला दिखाएँगे हैं वहा से लोडते पर पानी अगर कोई के अगर कहीं भी शहर में इस वक्त भारी जाम लगा हुआ है तो प्लीस हमें कमेंट करके बताएं कि यहां पर जाम लगा हुआ है जिससे जो लोग उधर की तरफ जा रहे हैं वो कोई आल्टरनेट रूट फॉलो करें और उस जाम से बच सकें या उस जाम को बढ़ावा ना दें और लगातार आप लोग कमेंट करते रहे हैं जिससे हमें भी शहर के हालात पता चल सकें कि कहां क्या हो रहा है जैसे और आपको दिखा रहे हैं तीरे-दीरे मूब कर रही हैं गाड़िया स्मूद्ली मूब ही है ट्रैफिक कोई ट्रैफिक नहीं है इदर अगर आप बदरप नहीं मिला है और गाड़ी स्मूद्ली निकल रही है और जल भराब भी नहीं मिला है हाँ पर विजय सिंग जी गूड मॉर्निंग कैसे हैं और अब हम फिर से एक बार मत्रा रोड पर आ चुके हैं आपको मेवला महाराजपूर वाले अंडर पास के हाला दिखा कर एक बार फ और फिर से देख सकते हैं आप यहां पर कोई वाटर लॉगिंग नहीं है मत्रो रोड पर यहां भी एकदम खाली सड़क है कोई वाटर लॉगिंग नहीं है कोई ट्रेफिक जान नहीं है अलाकि मौसम आज बारिश का है और बादल को देखकर ऐसा अंदाजा लगाया जा रह बच्पन अपना ना बच्पन एंजॉय कर रहे हैं तैर के देख रहे हैं बलब गड़ में जी राजी पांचाल जी थैंक्यू सो मच बलब गड़ में बहुत जादा जाम है और पीज जो भी बलब गड़ की तरफ जा रहे हो पीज अवाइट करें थोड़ी देर के लिए जिसस कि बताया जा रहा है बलब गड़ की तरफ काफी जादा जाम है वो और ना बढ़े और हम लगातर आप से बोल रहे हैं और भी कहीं अगर जाम है तो आप प्लीज कमेंट में कमेंट बॉक्स में डालें जिससे कि हम अपने दर्शकों को बता सकें कि यह रूट है वर्ड किया दिक्कत होती है वो एक और अंडर पास और एक एनच्पी से ऐंडर पास पर होती है अटक ओ लोट को उडिःधा करी जा चुकी है और NHPC Underpass का अब ये देखेंगे क्या है हाला फिलाल हमने मेवला महराजपूर देखा जहां पर बिल्कुल भी पानी नहीं था और स्मूदली गाड़ी आ रही थी जा रही थी ग्यानिन कुमार मिश्रा जी वेरी गूड मॉर्निंग कैसे हैं आप बारिश का मज़ा लीजए सुबह से दिल्ली NJCR में नौईडा से भी कई लोगों के मैसेज़िस और विडियोς आ रहे है नौईडा में भी बारिश फिलाल हो रही है और अच्छी बारिश हो रही है दिल्ली में भी काफी अच्छी बारिश है और फरीदाबाद में भी सुबह से बारिश हो यह रही है। लेकिन कभी तेज हो जाती है तो भी हलकी हो जाती है। यह नहीं कह सकते हैं कि काफी तेज बारिश हो रही है। धीमी पढ़ जाती है कभी तेज हो जाती है। वाटर लॉगिंग खान लगी फरीदावाद में शुरू हो चुकी है जैसा कि हमेशा ही होता है थोड़ी सी बारिश होती है कि फरीदावाद की सटकों पर पानी नजर आने लगता है फरीदावाद डूपता हुआ नजर आता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा सा पानी साइट से भरा हुआ है सडक के किनारी से पानी भरना शुरू हुआ है आप लेकिन वह भी ज्यादा नहीं है पर हाँ जैसा कि अभी पीछे आपने देखा एनेच फीस एनेच पीसी एस यूजर फुल होगा जी अभिशे गुपता जी बिल्पूल एनेच पीसी पर ही जा अगर आपको दिखाएंगे लाइफ दिखाएंगे कि नहीं पर पाता है लोगों को और वह गाड़ी को अंदर तक ले जाते हैं उन्हें लगता है गाड़ी निकल जाएगी लेकिन पानी इतना ज्यादा होता है कि गाड़ी वहां फस जाती है खासकर उनके साथ यह दिक्कत होती है जो फस ट्रैंक परिदाबाद में अंडर पास को यूज कर रहे होते हैं जिन्हें पता नहीं होता है और जो लोग यहां रह रह रहे हैं उन्हें तो अल्रेडी पता है कि यहां के हालात क्या है वो वैसे ही उस रूट को एवाइड कर द जाएगा हुआ है धन्यवाद सुमित तायल जी बहुत बहुत धन्यवाद यह इन्फोर्मेशन देने के लिए और जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं वो यह समझ लें कि इस रास्ते पर जाने से दो घंटे खराब होंगे और इसलिए इन डूर्स को एवाइड करें अगर बहुत जरूरी रहा हो तो इन रूट को ना जाए जिससे कि अननैसेसरी जाम ना बढ़े और दीरे दीरे यह जाम खुल जाएगा टाइम लगेगा लेकिन दीरे जाम अगर और लोग जाएगे तो यह जाम बढ़ता जाएगा इसलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जहां भी जाम को पता चुल रहा है जैसा कि अभी सुमित तायल जी ने बताया कि दो घंटे का जाम है तो प्लीज उस रूट को एवाइड कर दें जिससे कि यह जाम और ना बढ़े और जो लोग महां फसे हुए हैं कोई जरूरी काम से जा रहा है और जो लोग महां फसे हु क्योंकि अल्रेडी पुलिस ने यहां पर वेरिकेडिंग लगाई हुई है आप देख सकते हैं यहां जाने के लिए रास्ता नहीं है और आगे भी बिल्कुल वहां पर देखा जाए तो पुलिस की गाड़िया लगी हुई है और हम वापस हो रहे हैं यहां से अंजरोधा सबसे पहले हमने शुरू ही सोला सेक्टर से किया था और सोला सेक्टर में पानी के हालात दिखाए थे रहनुजी और अभी हम जा रहे हैं फिलान देखेंगे अजरोंदा पर भी क्या है हालात आपको दिखाएंगे जरूर दिखाएंगे जरूर दिखाएंगे जरूर दिखा का अलात है और क्या यहाँ पर किस-किस जगह कितना कितना पानी और कहाँ पड़ जा में यह भी हम Al F Henry Warmth के दौराना आपको बताएंग क्यूकि हम सभी से रिक्रष्ट करें हैं कि अगर कोई कहीं जा रहा है रॉह पर जाएं तो प्लीज से वापस जा रहे हैं और यह एनिफपी सी चॉक मेट्र स्टेशन है यहां कर तोड़ा सा जलवराव है बट कोई वैसी दिक्कत नहीं है स्कूती होगेरा भी अराम से निकल सकती है और आगे भी हम आपको दिखाते रहेंगे शहर के हालाथ मैसे जनरली क्या होता है जब रारिश होती है तो इसकी बाद फर्फ रे स्ट्राइफिक कफी होजाता है इस अभी है जैसे हम आये उल्ड से बतरपूर की उल्ड से बतरपूर तक कोई ट्रैफिक नहीं है हाला कि मैसेज़ आ रहे हैं कि बलब गड़ की तरफ काफी भारी ट्रैफिक है तो सभी से रिकेस्ट है कि जो भी बलब स्टेटस और पास मनीश कुमार जी और अभी वेरिकेडिंग लगा चुकी है पुलिस और वहाँ पर एंट्री बंद है और अपर थोड़ा सा जलबराव है बाटा पुल का क्या हाल है कविता जी अभी बाठा पुल की तरफ भी जाएंगे हम लोग अभी फिलाल हम लोग बॉर्डर की तरफ से लॉट रहे हैं अपक से वापस आरे हैं अब बूलब बाटा जाना चाहे तो जासकते हैं बदर्पूर तक के रास्ते में ना कोई जाम है और नहीं कहीं जल भराब की इस्थिती आए और हम वापस अब जा रहे हैं और आगे देखेंगे आगे क्या है हाला शेहर के बिल्कुल बने रही है हमारे साथ हम आपको एक एक अपडेट लेंगे शेहर की पूरी अपडेट देंगे और फिलाल जैसा कि जो लोग देर से जुड़े हैं जुनों नहीं देखा उनकी जानकारी के लिए बता दें और अपको पूरी अपको पूरी अपको पूरी अपको पूरी जाती थी इसलिए इस बार पहले से पूरी पूरी बेरिकेडिंग लगा दी है जिससे कोई अंदर ना जाए और फसे ना और वहां पर कोई भी वाटर लॉगिंग नहीं है तो अगर आप क्रॉस करना चाहते हैं तो आप मेवला महराजपूर का अंडर पास यूज़ कर सकते हैं मतरा रोट पर आने के लिए और बाकी हम जैसा कि दिखा रहे हैं परिताबात कोई नए कवर बताओ सबी पता है बारिश आते ही आप लोग सबसे पहले भागे हैं ओल्ड अंडर पास और नहीं के सी मुकेश जी हमारे पास मेसेज़ आये थे कि NHPC के हाला दिखाएं ओल्ड अंडर पास के हाला दिखाएं और इसी वज़े से हम दिखा रहे हैं सारे हाला दिखा रहे हैं और अभी हम दोबारा से जा रहे हैं सेक्कर्स के हाला दिखाने ही लिए क्या हाला थे हैं अभी हम साहिल ज अगर मत्रा रोड यूज़ करते हुपर तो यहां पर वाटर लॉगिन आदी आपस ऍंप мног आपर वाटर वॉट्रिय और फीड़ूज भी कोई आजा सक्टे हैं बाकी आगे अजणोंदा की तरफ जैसे की मैसेज़ जा रहे हैं। इसलग पॉट फ्लाईवर एड लाईट पर लिएफिक तरफ काफी ज्यादा है। और यहां डेख सकते हैं। यहां अब लुट अब सब प्रुमच गए है। बढखल रेड लाइट पर बढखल फ्लाइवर रेड लाइट पर बलब गड में पानी है प्लाइवर के नीचे पानी है बरा हुआ है वाटर लॉगिंग हो रखी है बलब गड में और अभी हम इदर से आपको दिखाएंगे सेक्टर 19 की तरफ जा रहे हैं सेक्टर 19 के हाला दिखाएंगे आपको और यहां पर आपको जब आप सेक्टर 19 से बढखल की तरफ आएंगे तो आपको लंबे जाम का सामना करना पड़ सकता है और आप देख सकते हैं लगातार बहुत लंबा जाम है यहां पर दिखा रहे हैं पूरा जाम ही जाम है, गाडियां ही गाडियां है, काफी लंबा जाम है इस रैड लाइट पर, ये बढखल फ्लाइवर वाली जो रैड लाइट है, उसके हम हाला दिखा रहे हैं, जाम के हाला दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं, पूरा जाम लगा हुआ है, अगर आप इस को फॉलो करना चाहते हैं तो प्लीज अवर्ड करें यहां पर काफी लंबा जाम लगा हुआ है तो बढखल प्लाइओर जाके पर अगर हम तो बाइपास की तरफ जा रहे हैं तो रोड एक्दम क्या है और अभी आपको आगे भी दिखाएंगे क्या है हालात बने रहे हैं शहर आपकी सिसती में है वाट लॉगिं में हो रखी है अग्यार है इस रोड को देखकर वाखी लग रहा एि स्मार्ची परीदाबाद है हाना कि अभी अंदर के हाला देखकर कोई नहीं कह रहा है स्मार्ट सिटी परीदबाद है बट इस रोड को देखकर तो लग रहा है स्मार्ट सिटी परीदबाद है बहुत अच्छा लग रहा है यह रोड चलने में भी और वाटर लॉगिंग भी नहीं है बारिश के बाद भी क्या है कि यहां से सेक्टर होंनेस की तरफ के लिए और नियुक्त करें को खुष। दुकाने कुछ चुकि है और यहां भी पानी नहीं आपके लिए इससाथ आसकते हैं की saq hai 2-2 को अंधी दुआ है को है कशोड़क्र है को आगे भी दिखाएंगे अपको को आपको अपर इसकुल के हालाथ अधारा को जिसके करन आ सकुछा हाला थे कि away आ देख सकते हैं यहां कोई वाटर लॉगिंग नहीं है इस पर मार्केट अगर आप आना चाहें या बेंड मार्केट की तरफ से आना चाहें तो बिल्कुल क्लियर है एक दम कोई जलबराब नहीं है कोई भी ट्रैफिक हो रहा कुछ भी नहीं है हाला कि थोड़ी देर बार दुकाने खुलने के बाद यहां पर ट्रैफिक होना शुरू हो जाता है दुकाने भी काफी दुकाने बन है बारिश की विज़ेसे लेट बूल रही है दुकाने फिर भी थोड़ा-थोड़ा मार्केट खुल चुका है और यह रोड अला कि एकदम क् कई जड़ा जड़ा सब आगी विजिट अमिज जी पांच नमबर की तरफ आना इसलिए पॉसिबल नहीं हो पाया क्योंकि ओल्ड का अंडर पास बंद कर रखा है और उधर से मैं आती तो उधर से पॉसिबल हो नहीं पाया और अभी हम आपको खिलाल इतर के हाला दिखाते हैं अभी उधर की टीम के लोगों से बोलेंगे उधर के भी हालात आपको दिखाएंगे वहां भी हमारी टीम हो भी आपको उधर के पूरे हालात दिखाएगी अभी थोड़ी तेर पहले हमारी टीम से कि शोर जी ने आपको बढखल के हालात दिखाये थे बढखल में क्या है हाल बारिश में शोड जी ना पूरा दिखाया था और मैं सेक्टर 16-16 इनके हालात आपको दिखा रही हूं कोई वाटर लॉगिंग नहीं है कहीं भी है कि इस जगह और आगे जाकर पता पड़ेगा कि आगे क्या है हालात देखते ही है आप इन इन इटी पांच में पानी क्लियर है थैंक्स रहनु जी पांच नंबर में पानी नहीं है कि पांच नंबर में वाटर लॉगिंग नहीं है कि इस पांच नंबर में वैसे भी पानी कम बढ़ता है यह जो हालात होते हैं कि महां भी पानी काफी ज्यादा बढ़ता है इसे में कि अज़रोंदा की तरफ जो हालात और भी लोग प्लीज कमेंट करके बताएं अगर कहीं जाम है या कहीं वाटर लॉगिंग ज्यादा है जिससे लोग उस रूट को एवाइड करें यहां हम पहुंचें आप इस वक्त हमें बैंड मार्केट में और बैंड मार्केट के हाला हम आपको दिखा रहे हैं त 것은 यहां पानी एकम क्लियर को इन वाटर लॉगिंग सिस्वावरिष लिए सुथब इए और सफनो का पैनी बै क्लियर क्लियर है तैंक साहिल जी पाश नुमबर में पर संदेशन बताने के लिए निटी पाश नुमबर की पानी नहीं है बाकि विख्यारी पास है और बाकि क्लियर है अभी रेनु जे ने भी बताया पाश नंबर में फिलियर है थोड़ा सा पानी है कहीं कहीं और बागी जगे क्लियर है और आप इदर भी देख सकते हैं यहां भी पूड़ा क्लियर है कोई खास यहां पर जल भराव नहीं है इसक्तम क्लियर रोड है तो ओड़ा सा रेड लाय पर पाणी नजर आ रहा है मेरे एपोज्ट साइड आप देख सकते हैं मेरे एपोज्ट साइड पानी भरा हुआ है जो इस रोड पर मैं जा रही हूं उसके अपोजिट साइड आप देख सकते हैं काफी पानी भरा हुआ है आप देख सकते हैं और जैसे जैसे मैं रैड लाइट की तरफ जा रही हूं यहाँ पर भी पानी काफी है तो परीदवाद आपने देखा मैंने काफी जगा आपको दिखाया कहाँ पर पानी है और कहाँ पर जाम है कहाँ पर नहीं है यह भी बताया और के अक बार बता दें और नच पी सी अणदर पास अ रेड की पानी है बिल्कुल है इसक्टर सोले की सब्जी बंडी के गेट पर काफी पानी है और और फिर से एक बार सेक्टर 16 पहुच गए हैं बापसी में और आपको हमने दिखाया और आपके लिए एक बार फिर से क्लियर कर दें कि ओल्ड का अंडर पास और NHPC का अंडर पास फिलाल बंद किया जा चुका है आने जाने वालों के लिए और वहां पर पुलिस ने बैरिकेड पर आना है तो आप मेवला महराजपूर का अंडर पास यूज कर सकते हैं वहां पर कोई वाटर लॉग नहीं है और नहीं कोई वहां पर ट्रैफिक है क्लियर है एकदम मेवला महराजपूर का अंडर पास यूज करें अगर आप मत्रा रोड पर आना चाहते हैं मेवला पास बंद कर दिये गए हैं और जोड़ेंगे फरीदाबाद आपको ऐसी अन्ने खबरों के साथ धन्यवाद